Good evening to all, आप सभी का हार्दिक स्वागत आज की इस पीडियाट्रिक सेशन की क्लास में। हाँ, कैसे हो आप लोग? पीडियाट्रिक की क्लास स्टार्ट हुई है। जो क्लास शाम को आठ बजे होती है वो आपको पहले इन्फॉर्म कर दिया गया कि दो दिन तक हमारी क्लास कल और आज six P M to seven P M होगी। कल भी यही क्लास सिक्स पी एम पे कोऑर्डिनेट की जाएगी। जब ये क्लास कंडक्ट उस टाइम होगी तो आप लोगों को ज़्यादा कोशिश यही करनी है कि उस टाइम रहें, ठीक है। अब पहला क्वेश्चन आपके सामने। जी हाँ, गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हो आप सभी? ठीक हो आप? हाँ, आज का पहला सवाल बिना आपका टाइम लॉस किए फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है, उसके बाद आंसर देने की कोशिश करनी है। क्वेश्चन को पढ़ो देके और उसके बाद आंसर दो। क्या आंसर दे पाते हो आप? ये आपके सामने ऑप्शन है, ऑप्शन को पढ़ना है और पढ़ने के बाद में आंसर देना है। क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? The nurse is preparing to care for a newborn receiving phototherapy. क्या रिसीव कर रही है न्यूबॉर्न? फोटोथेरेपी रिसीव कर रहा है। क्यों करता है? क्योंकि उसको क्या है? हाइपरबिलीरुबिनीमिया। क्या है जी उसको? हाइपरबिलीरुबिनीमिया है। तो बताइए ऐसे पेशेंट को, फोटोथेरेपी वाले पेशेंट को क्या-क्या नर्सिंग केयर दी जानी चाहिए? कौन-कौन सी नर्सिंग केयर इंपॉर्टेंट है? सेलेक्ट ऑल that apply का मतलब मल्टीपल क्वेश्चन सेलेक्ट करने हैं। कितने क्वेश्चन सेलेक्ट करने हैं? मल्टीपल। अच्छा, नम्रता सिंह, हाँ, ऋषिकेश एम्स में है। हाँ, अलानूर सर ऋषिकेश एम्स में ड्यूटी कर रहे हैं। अभी अलानूर सर का एम्स एसएनओ देवगढ़ गोरखपुर में शायद, या देवगढ़ में है या गोरखपुर में एसएनओ के पोस्ट पे सिलेक्शन हुआ है। बहुत ब्रिलियंट बंदे हैं, मल्टी टैलेंटेड बनते हैं, शानदार वक्ता है और हमारे JINC फैमिली के मेंबर है, ये मान लीजिए आप। बिल्कुल बहुत बढ़िया।
आप खुश नसीब हो कि आप उनके साथ ड्यूटी कर रहे हो। हाँ, अभी वो भोपाल एम्स चले गए, पहले वो ऋषिकेश एम्स थे, अभी वो भोपाल एम्स चले गए। हाँ, the nurse is preparing to a care for a newborn receiving a phototherapy, which intervention would be included in the plan of the care? क्या क्या नर्सिंग केयर इसमें किया जाएगा? सुनना, हम लोग गोल ओरिएंटेड स्टडी कर रहे हैं। गोल ओरिएंटेड का मतलब हमें जल्दी से जल्दी पीडिया को फिनिश करके नया सब्जेक्ट शुरू करना है, समझे? अब आंसर दो फटाक से। मैं पूरा यहाँ पर जूस निकाल दूंगा क्लास का, पूरा जूस निकाल दूंगा, लेकिन पहले आप आइडिया लगाओ कि इसका आंसर क्या हो सकता है। अब सुनो, किसी भी पेशेंट को फोटोथेरेपी दी जा रही है, अब क्या आंसर राइट है I don't know. मैं आपके सामने कुछ बातें रखता हूं, अब कुछ बातों के अकॉर्डिंग आप उसका आंसराइज करना, ठीक है। फोटोथेरेपी का मतलब होता है ब्लू और व्हाइट का कॉम्बिनेशन, 45 सेंटीमीटर का डिस्टेंस, 420 से लगभग 520 एनएम का वेवलेंथ, कितना 420 से 520 का वेवलेंथ, एनएम का वेवलेंथ, बच्चे की रेटाइना को कवर करना, मेल बेबी के गोनाड्स that's called testis को कवर करना। और सुनना मैं जो बातें बता रहा हूं, रेटाइना चाहे मेल हो या फीमेल हो, और मेल बेबी है तो गोनाड्स को कवर करना, ये बातें क्लियर हो गई। नेक्स्ट, बच्चे को फ्रिक्वेंटली पोजीशन चेंज करना जरूरी है ताकि पूरी बॉडी पे लाइट वेवलेंथ पड़े। पोजीशन चेंज करना, जब ब्लड का सैंपल लो तो फोटोथेरेपी में उसके ऊपर कुछ कवर लगा के लेना, नहीं तो फिर बिलीरुबिन फॉल्स लो आएगा। हर 12 घंटे से बिलीरुबिन का लेवल चेक करना, फ्रिक्वेंटली पोजीशन चेंज करना। फोटोथेरेपी का मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन हाइपरथर्मिया, लेकिन और भी बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन है। मोस्ट कॉमन इज हाइपरथर्मिया और डिहाइड्रेशन, हाइपोथर्मिया और ब्रॉन्ज बॉडी पिगमेंटेशंस। अब एक आती है बिली ब्लैंकेट, डबल सरफेस फोटोथेरेपी, आजकल वो ज्यादा चलती है। डबल सरफेस का मतलब बच्चे के नीचे एक स्पेशल टाइप का ब्लैंकेट होता है, ऊपर लाइट होती है, तो दोनों साइड से बच्चे को बिलीरुबिन कम किया जाता है। फोटोथेरेपी तीन प्रिंसिपल पे चलती है, एक स्ट्रक्चरल, एक चेंजेज और एक एक्सक्रीशन। ये तीन थेरेपी पे चलती है। ये फोटोथेरेपी की बात चल रही है। फोटोथेरेपी के अंदर बच्चे को स्टिमुलेट करना होता है, फ्लूइड एक्स्ट्रा देना पड़ता है क्योंकि फ्लूइड लॉस होता है। फ्लूइड अगर रेडिएंट वार्मर पे है तो 40 से 80 एम एल एक्स्ट्रा देना होता है पर केजी। अगर फोटोथेरेपी पे है तो 20 से 40 एम एल पर केजी एक्स्ट्रा देना होता है। ये फोटोथेरेपी के बारे में ज्ञान है। फोटोथेरेपी पे है तो इतना है, रेडिएंट वार्मर पे है तो ज्यादा है क्योंकि उसमें ज्यादा होता है रिस्क। ठीक है, क्लियर। अब फोटोथेरेपी किसको दी जाती है? जिसमें हाइपर बिलीरुबिनीमिया होता है। सुनो प्लीज सुनो, हाइपर बिलीरुबिनीमिया, हाइपर बिलीरुबिनिया का मतलब नियोनेटल जॉन्डिस। कौन सा जॉन्डिस? जिसको बोलते हैं नियोनेटल इक्टरस। अब फोटोथेरेपी पहले नहीं दी जाती, पहले जॉन्डिस होता है अगर फिजियोलॉजिकल, ज्यादा से ज्यादा ब्रेस्ट फीडिंग, ज्यादा से ज्यादा हाइड्रेशन, इससे कवर नहीं हुआ तो फोटोथेरेपी। पैथोलॉजिकल जॉन्डिस का फाइनल ट्रीटमेंट फोटोथेरेपी नहीं है, फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस का फाइनल थेरेपी फोटोथेरेपी है। पैथोलॉजिकल जॉन्डिस में एक्सचेंज ब्लड ट्रांसफ्यूजन किया जाता है। क्या किया जाता है? एक्सचेंज। अब मैं दो जॉन्डिस पढ़ा रहा हूं, एक तरफ मैं आपके सामने लिख रहा हूं फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस, सुनना, एक तरफ लिख रहा हूं पैथोलॉजिकल जॉन्डिस। पैथोलॉजी का मतलब जन्म के पहले 24 घंटे के अंदर ही हो जाता है, within 24 hour of birth. ये 24 आवर के बाद में होता है, 24 आवर के बाद होता है, ठीक है। और बताइए, या 30 से 72 घंटे के बीच में होता है। और बताइए, ये हाइड्रेशन से, ब्रेस्ट फीडिंग से या फिर मैक्सिमम फोटोथेरेपी से रिजॉल्व हो जाता है। ये नॉर्मल होता है, एंटेरोहेपेटिक सर्कुलेशन के बढ़ने की वजह से, इमेच्योर लीवर की वजह से होता है। ये पैथोलॉजिकल आर एच इनकॉम्पेटिबिलिटी की वजह से होता है। आर एच का मतलब R H negative mother, R H positive baby, इन दोनों के बीच में ब्लड सेल कंटामिनेशंस और इसकी वजह से हीमोलाइसिस होता है, जिसको बोलते हैं इरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिस।
क्या बोलते हैं? इरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटेलिस। फीटस की आरबीसी फट गई, जिसको बोलते हैं हीमोलाइटिक एनीमिया। क्या होता है इसमें? हीमोलाइसिस होता है। इसमें बिलीरुबिन 20 तक चला जाता है, इसमें बिलीरुबिन 20 तक चला जाता है, इसलिए ब्रेन डैमेज हो जाता है, जिसको कर्निक्टरस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कर्निक्टरस। मतलब जिसमें ब्रेन डैमेज हो जाए उसको क्या बोलते हैं? कर्निक्टरस। अब एक असेसमेंट कैसे करते हैं भाई, कैसे पता चलेगा कि क्या क्या जांचें करेंगे? तो सुनिए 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 सभी। दिशा, विद्या, अंजलि जी, नाम देखो आप, रॉयल पूजा, अब नाम देखो इनके। हाँ, अब सुनो, अब क्या डायग्नोसिस करेंगे। डायग्नोसिस में पहला करते हैं जिसको बोलते हैं ट्रांसकुटेनियस बिलीरुबिनोमेट्री। ये most common non invasive test है, बिना कोई टच किए। क्वेश्चन आ जाए मोस्ट कॉमन कौन सा है नॉन इन्वेजिव, तो आप कभी मॉल पे गए कोविड के टाइम में, तो ऐसे थर्मामीटर होता था पी पी पी, वैसे ही बॉडी पे टच किया, बिलीरुबिन कितना है बता देंगे, बिलीरुबिन कितना है बता देंगे, ट्रांसकुटेनियस बिलीरुबिनोमेट्री। और, और एक होता है डर्मल जॉन क्रामर रूल। कौन सा John? Dermal John Kramer rule. कौन सा रूल? ये भी कैसा है? नॉन इन्वेसिव है। इसमें क्या पता करते हैं? इसमें बॉडी के अकॉर्डिंग। आपको एक बात याद रखनी है, आपको एक क्लियर बात याद रखनी है, यहां से स्टार्ट होता है, ज्यों ज्यों पेरिफेरी की तरफ जाता है सीवियरिटी बढ़ती है। तो बेबी बढ़ाओ, ये बेबी, ये बेबी यहां तक रहेगा 4 से 8, चेस्ट एब्डोमन 8 से 12, अम्बिलिकस 12 से 15, अब नीचे चला गया 15 को क्रॉस। जब कभी भी पाम और सोल अफेक्ट हो जाए इसका मतलब 20 है, इसका मतलब पैथोलॉजिकल जॉन्डिस में बिलीरुबिन खतरनाक है, जिसमें पाम और सोल अफेक्ट रहते हैं, जिसमें पाम और सोल अफेक्ट रहते हैं वो डेंजरस है, चाहे वो स्मॉल पॉक्स है, चिकन पॉक्स में पाम और सोल में ऊपर रेसेस भी नहीं आते, एक वो भी ट्रिक है, क्रैमर रूल, डर्मल जॉन। और क्या करेंगे, और सुनो, इतने से कुछ नहीं होगा। एक टेस्ट करते हैं बाइंड एम टेस्ट। कौन सा test? Bind M test. Question आता है बाइंड एम टेस्ट कौन सी बीमारी में करते हैं? Bilirubin induce neurological deficit test hyper bilirubinemia में किया जाता है। किसमें किया जाता है?
Hyper bilirubin, bilirubin induce neurological deficit, क्या बोलते हैं? Bilirubin induced neurological deficit test, मतलब बिलीरुबिन की वजह से नर्वस सिस्टम खराब हो गया, ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करके बिलीरुबिन चला गया ब्रेन में। और, और करते हैं कूम्ब टेस्ट। कौन सा टेस्ट बाबू? कूम्ब टेस्ट कितने टाइप का होता है? कूम्ब टेस्ट दो टाइप का होता है। कितना? दो। कौन कौन सा? Direct Coombs test, indirect Coombs test. Direct का मतलब क्या होता है? डायरेक्ट का मतलब क्या होता है? प्रॉब्लम किसमें? बेबी में। किसकी वजह से? मदर की वजह से। प्रॉब्लम किसमें? बेबी में। तो डायरेक्ट कूम्ब टेस्ट किससे? बेबी के ब्लड से। प्रॉब्लम किसकी वजह से? मदर की वजह से। तो मदर के ब्लड से इनडायरेक्ट कूम्ब टेस्ट। कौन सा? किसका पता लगाने के लिए? हीमोलाइटिक एनीमिया का पता लगाने के लिए। मैं सच कह रहा हूं, आप कंटिन्यू क्लास देखी ना, आपको इतना प्राउड फील होगा कि हमने पढ़ लिया ऑलमोस्ट। हीमोलाइटिक एनीमिया, कौन सा एनीमिया? क्योंकि पैथोलॉजिकल जॉन्डिस में हीमोलाइटिक एनीमिया होता है, ठीक है। और कौन सा टेस्ट करते हैं भाई? और करते हैं कॉल हर। कौन सा हर? कॉल हर। पूरा नाम क्या है? बैठ के। और क्या है? टेस्ट। क्वेश्चन आता है कॉल हर बैठ के टेस्ट कौन सी बीमारी में यूज किया जाता है? आपका आंसर होगा कॉल हर बैठ के टेस्ट मैटरनल ब्लड फीटस का आया कि नहीं आया, फीटस ब्लड में मैटरनल एंटीबॉडी का पता लगाने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? Foetus maternal blood cross mix हुआ कि नहीं हुआ, उसका पता लगाने के लिए कौन सा टेस्ट करते हैं? कॉल हर बैठ के टेस्ट। अब आता है ट्रीटमेंट। अब क्या आता है? ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट कर लेते हैं। फिजियोलॉजिकल का कोई डेंजरस नहीं है, फिजियोलॉजी बेसिक है। सबसे पहले ब्रेस्ट फीडिंग को बंद नहीं करना है, इससे भी नहीं हो तो फ्लूइड देना है, इससे भी नहीं हो तो फोटोथेरेपी देना है, बस खत्म। फिजियोलॉजी में यही करना है, फिजियोलॉजी में यही करना है, इतना ही करना है और कुछ नहीं करना। That's normal, अपने आप सही होगा। फ्लूइड ज्यादा दोगे स्टूल के साथ बाहर निकल जाएगा, दैट्स कॉल्ड स्टर्कोबिलिनोजन। यूरिन के साथ बाहर निकल जाएगा, यूरोबिलिनोजन। जितना बाहर निकलेगा उतना ही अच्छा है। म्यूकोनियम पास कर रहा है, दैट्स गुड। ग्रीन कलर वाला हो गया, वेरी गुड। अब आता है pathological, is a very dangerous, it is a जानलेवा। कौन सा लेवा? जानलेवा। मतलब R H negative mother, R H positive baby, उसकी वजह से आरबीसी फट गई, हीमोलाइसिस हो गया। क्या करो? ब्लड चेंज करो। पहले फोटोथेरेपी देके देख लो, कुछ नहीं होगा। फाइनल ट्रीटमेंट ये बताता हूं, definitive treatment of the pathological jaundice is एक्सचेंज ब्लड ट्रांसफ्यूजन। क्या? एक्सचेंज, एक्सचेंज ब्लड चेंज करो। क्या पूरा निकाल के पूरा कर दें? क्या पूरा निकाल के पूरा चेंज कर दें भाई? कैसे? नॉट पॉसिबल। पूरा निकाल के पूरा नहीं कर सकते, तो कैसे? कुछ निकालो कुछ डालो, कुछ निकालो कुछ डालो, एक्सचेंज। तो न्यूबॉर्न बेबी के ब्लड में कित-, बॉडी में कितना ब्लड होता है? न्यूबॉर्न बेबी के ब्लड में, न्यूबॉर्न बेबी के बॉडी में 80 एम एल पर केजी ब्लड होता है। कितना होता है? 80 एम एल। ढाई किलो का बच्चा है, कितना ब्लड होगा? ढाई किलो के बच्चे में 200 एम एल ब्लड होगा। 80 एम एल को ढाई किलो से मल्टीप्लाई करो, देखे 200 एम एल ब्लड आएगा। तो कितना देना है? एक्सचेंज ब्लड ट्रांसफ्यूजन में डबल वॉल्यूम दिया जाता है। डबल वॉल्यूम मतलब ढाई किलो के बच्चे में 400 एम एल ब्लड दिया जाएगा। क्या 400 एम एल एक साथ दे देते हैं? ना बाबा ना, बच्चे को हाइपरवोलीमिया हो जाएगा। तो क्या करेंगे? Push pull, push pull, push pull, push pull, push pull. 400 M L देंगे तब तक 85 से 90% ब्लड चेंज हो जाएगा। कितना परसेंट? 85 से 90% ब्लड चेंज हो जाएगा। कितना परसेंट? 85 से 90। इससे क्या होगा? जान जाती हुई बच जाएगी। 100% चेंज नहीं होगा। 15 एम एल पहले पुश कर लिया, पुल कर लिया, फिर 15 एम एल धीरे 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 देंगे। स्टॉप कॉक लगा देते हैं 3 वे, एक साइड से निकालते हैं फिर देते हैं। इससे क्या होगा? कुछ जाएगा, उनमें से कुछ आएगा, उनमें से कुछ आएगा, उनमें से कुछ। बीच में हेपेरिन और कैल्शियम ग्लूकोनेट दोनों देते हैं। क्यों? हेपेरिन एंटीकोगुलेंट है, नेचुरल भी है, सेफ भी है, एंटीकोगुलेंट है क्योंकि क्लॉट होने से बचा देगा। और कैल्शियम ग्लूकोनेट क्यों? क्योंकि सिट्रेट की वजह से कैल्शियम बाइंड हो जाता है, तो हाइपोकैल्शियमिया ब्लड का क्या है? कॉम्प्लिकेशन है। हाइपरकैलेमिया क्यों नहीं होने के चांसेस है? क्योंकि फ्रेश ब्लड ही देना है। कैसा ब्लड देना है? फ्रेश ब्लड देना है, बस। और कॉम्प्लिकेशन क्या है वो सबको पता है। हेपेटाइटिस सी हो सकता है, बी हो सकता है, डी हो सकता है, और जो भी ब्लड बोर्न इन्फेक्शन हो सकते हैं, triple H, H B S A G, H I V और एच सी वी हो सकता है अगर स्क्रीनिंग नहीं किया तो। और hyperkalaemia, hypocalcaemia, circulatory overload, septicaemia, air embolism, वो हम पढ़ चुके हैं कई बार, हजारों बार पढ़ चुके हैं, वो हो सकता है। ठीक है, ओके। अब इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। देखें फोटोथेरेपी में तो स्टिमुलेट तो करना है, ये तो गलत हो गया। फ्लूइड तो ज्यादा देना है, ये भी गलत हो गया। एक्सपोज ऑल स्किन, ये तो गलत हो गया, ऑल स्किन को एक्सपोज नहीं करना है, इसका मतलब skin temperature, hyperthermia most common, hyperthermia most common, ये तो करना है। रिपोजिशन 2 घंटे से, क्योंकि पूरी बॉडी को लगवाना इधर उधर। कवर द न्यूबॉर्न आईज, बिल्कुल आईज पे, बिल्कुल सही। तो राइट आंसर क्या है?
कभी जिंदगी में गलत नहीं हो सकता, कुछ भी कर लो तुम। अगर कॉन्सेप्ट पता है तो क्वेश्चन कितना भी घुमा के किधर से किधर आ जाए, हमसे पूछे बिना गलत नहीं होगा। अगर हम जानबूझ के गलत करें तो फिर बाबा कौन रोक सकता है, फिर कोई रोकने वाला नहीं है। अगर हम लोग सच में पढ़ के करेंगे तो सही हो जाएगा। बस right answer is 4 5 6, that's all. Next one question पढ़ो। Birthing parent, HIV, newborn, include which intervention? HIV में क्या इंटरवेंशन है बताओ, बताओ। देखे पहली बात सुनो, मदर से बेबी में कितना एचआईवी फैलता है, ये क्वेश्चन आ रखा है, आ रखा है मतलब आएगा 14 से 25%। कौन सी ड्रग ऐसी है जो मदर से बेबी में एचआईवी को रोकती है? जिडोविडिन, नेविरापिन। जिडोविडिन कंटिन्यू देते हैं 2 M G per K G into Q I D into 6 week syrup. Zidovudine क्या है? जिडोविडिन एंटी रिट्रोवायरल। नेविरापिन क्या है? Anti retroviral. नेविरापिन एक डोज देते हैं स्टेट, जिडोविडिन कंटिन्यू देते हैं। अगर फीमेल प्रेग्नेंट है तो जिडोविडिन देते हैं ओरल, लेबर में है इंजेक्टेबल, पोस्टपार्टम बेबी को देनी पड़ेगी सिरप, बेबी को सिरप देनी पड़ेगी। सिरप की डोज क्या है? जिडोविडिन की डोज क्या है? जिडोविडिन की डोज है 2 M L पर K G Q I D into 6 week, into 6 week, that's zidovudine. Single dose nevirapine, दोनों वर्टिकल ट्रांसमिशन को रोकती है। अब सुनो इसका आंसर दो। एचआईवी, एक सवाल पूछूँगा अभी मैं, अभी एक क्वेश्चन पूछूँगा। वाइटल साइन चेक करने से काम हो जाएगा। एनी टाइम स्टैंडर्ड प्रिकॉशन लेना है क्या? ब्लाइंडनेस, डीफनेस, लर्निंग प्रॉब्लम को इंस्टीट्यूट करना है क्या? Breast feeding, chest feeding, parent regarding the treatment of nipple with nystatin ointment, क्या एंटी फंगल की वजह से कुछ कर सकते हैं क्या? क्या आपको लग रहा है आंसर? क्या लग रहा है? क्या आंसर लग रहा है? मेंटेनिंग स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड का मतलब यूनिवर्सल प्रिकॉशन। कौन सा प्रिकॉशन लेना है? यूनिवर्सल प्रिकॉशन लेना है एनी टाइम एड्स के पेशेंट में। अच्छा एक क्वेश्चन पूछूँ, न्यूबॉर्न बेबी का कंफर्मेटरी टेस्ट क्या है एड्स का?
डायग्नोस्टिक टेस्ट कौन सा है? Option A western blot, option B ELISA, option C P twenty four antigen, option D antibody absorption test. Confirmatory diagnosis कौन सा है? ये अडल्ट में कंफर्मेटरी है, ये स्क्रीनिंग टेस्ट है अडल्ट का, किसी में भी कंफर्मेटरी नहीं है, ये टेस्ट ही नहीं होता है। पी ट्वेंटी फोर एंटीजन और पीसीआर दोनों, बोथ पी ट्वेंटी फोर एंटीजन और पीसीआर। क्यों, कोई बताएगा कारण? न्यूबॉर्न बेबी में वेस्टर्न ब्लॉट क्यों नहीं करते? न्यूबॉर्न बेबी में वेस्टर्न ब्लॉट क्यों नहीं करते? सुनिए बाबू सुनिए, न्यूबॉर्न बेबी में वेस्टर्न ब्लॉट नहीं करते कारण क्या? वेस्टर्न ब्लॉट एंटीबॉडी टेस्ट है। कौन सा टेस्ट है? एंटीबॉडी टेस्ट है। और एंटीबॉडी टेस्ट अगर न्यूबॉर्न में किया, सुनो अब कंडीशन देखो, मदर प्रेग्नेंट, एचआईवी है उसको, ये अम्बिलिकल कॉर्ड, तो बेबी को एंटीबॉडी ट्रांसफर होती है। अब बेबी, ये बेबी, बेबी को एचआईवी नहीं होगा, लेकिन आप एंटीबॉडी टेस्ट करोगे तो फॉल्स पॉजिटिव आ जाएगा, फॉल्स पॉजिटिव आ जाएगा, क्योंकि एंटीबॉडी तो ट्रांसफर होती है, इसीलिए एंटीजन ट्रांसफर नहीं होता, इसीलिए एंटीजन ट्रांसफर नहीं होता। Very good, next one, next one, next one, next one, next one. Diabetes mellitus क्या प्रायोरिटी है? डायबिटीज मदर के बेबी को क्या हो सकता है? डेवलपमेंटल डिले होता है क्या? ब्लड ग्लूकोज लेवल ध्यान रखना है क्या? कम होता है क्या? चोकिंग नहीं होता, कोनल एट्रेसिया में चोकिंग होने के चांसेस रहते हैं। एलिवेटेड बॉडी टेम्परेचर नहीं रहता। डायबिटीज मदर के बच्चे को हाइपोग्लाइसीमिया रहता है because of the high stimulation of the beta cell from the insulin. ये तो पता है, ये तो पता है, सबको पता है, किसी को भी डाउट नहीं है, क्योंकि low blood hypoglycaemia less than 40 is hypoglycaemia is newborn because of the 11 week से इंसुलिन स्टिमुलेटेड है, स्टिमुलेटेड स्टिमुलेटेड बीटा, आपने अम्बिलिकल कॉर्ड काट दिया, अब कहां से शुगर कम होगा भाई? शुगर आएगा कहां से? नहीं आएगा। इसका मतलब क्या होगा? हाइपोग्लाइसीमिया। डायबिटिक मदर के बच्चे में हेड बड़ा होगा, बेबी बड़ा होगा, लेकिन शुगर कम होगा, पता है ना? तो right answer is B, right answer is B. आगे समझ में कोई डाउट?
Which statement reflect new birthing parent understanding of the teaching about the prevention of newborn abduction? Abduction का मतलब है चुरा के ले जा, भगा के ले जा, चाहे कैसे भी ले जा, मुझे ले जा। अबडक्शन का मतलब है चुरा के ले जाना। क्या ले जाना? चुरा के ले जाना। चुरा के कैसे ले जाएगा? अबडक्शन का मतलब है छुपा के बेबी को कोई ले जाता है। ऐसे गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ऐसा होता है, बिल्कुल होता है, हाँ होता है। आंसर बताओ, बताओ बताओ, चुरा के ले जाना। कौन सा स्टेटमेंट जिसकी डिलीवरी हुई उसके मम्मी पापा को समझाना है कि बच्चा को कोई चुरा के नहीं ले जाए। क्वेश्चन हिंदी में समझा देता हूं, प्योर हिंदी, एकदम मारवाड़ी। कौन सा स्टेटमेंट अपने न्यूबॉर्न जो नए बच्चे के पापा मम्मी है उसको समझाना है ताकि बच्चे को कोई चुराए नहीं? पहला, दरवाजे के पास बच्चे को सुलाना है क्रैक क्रिप्स पे। नर्सिंग ऑफिसर हो या कोई भी हो उसको अपना आईडी कार्ड लगा के नहीं रखना है। It's okay to allow the nurse assistant to carry my newborn in the nursery. I will ask the nurse to attend to my infant if I am napping and I, my partner is not here. मैं जरूर नर्सिंग ऑफिसर को बोलूंगी जब मैं सो रही हूं या मैं ध्यान नहीं रखती हूं तो बोलूंगी तुम अच्छे से ध्यान रखना, कोई लेके नहीं जाए, कोई भी असिस्टेंट आए बच्चे को कैरी करके ले जाए, आईडी जरूरी नहीं है, बच्चा दरवाजे के पास है। पहला बात, बच्चे को दरवाजे के पास नहीं रखना, दरवाजे के पास नहीं रखना। तो पहला हो गया बाबू का गलत, दरवाजे के पास नहीं रखना, इसमें लिखा है रखना है। आईडी कार्ड नहीं लगाओगे तो पता कैसे चलेगा कौन नर्सिंग ऑफिसर कौन झूठा नर्सिंग ऑफिसर, कौन नर्सिंग ऑफिसर कौन झूठा नर्सिंग ऑफिसर। गलत बात, कोई भी आके चुरा के ले जाएगा, गलत। वो कहे मैं जब सो रही हूं तो प्लीज तुम ध्यान रखना, ये बात सही है, ये तो सही है ना, ये तो सही है भाई, हाँ ये बात सही है। तो चुरा के ले जा, भगा के ले जा, पर ध्यान रखना। पेशेंट को फाइटोडियोन दिया मतलब विटामिन के दिया। विटामिन के मरीज के पापा, न्यूबॉर्न बेबी के पापा पूछ रहे हैं कि सुनो जी, तो कि हाँ जी, मेरे बच्चे को ये विटामिन के आपने दिया ना वेस्टस लेटरलिस मसल्स पे, anterior lateral aspect of thigh पे, हाँ। बच्चा एक किलो से छोटा है तो आप पॉइंट फाइव जी एम जी देते हो, हाँ। बच्चा एक किलो से बड़ा है तो वन एम जी देते हो, हाँ। I am देते हो, हाँ। तो हमें तो नहीं देते, बच्चे को क्यों देते हो जी? क्या आंसर होगा आपका? आपसे बच्चे की मम्मी पूछे कि सुनो मेरे न्यूबॉर्न बेबी को जन्मते ही इंजेक्शन क्यों लगाया, क्यों लगाया बताओ, आप क्या बोलोगे? क्या आपके बच्चे को इम्यूनिटी कम है इसलिए? नहीं भाई, इम्यूनिटी से विटामिन के का क्या लेना देना।
क्या ये जॉन्डिस से बचाता है? नहीं, विटामिन के का साइड इफेक्ट ही जॉन्डिस है, तो बिल्कुल नहीं बचाता जॉन्डिस से। न्यूबॉर्न की बोवल स्टराइल है और ये मेडिकेशन इंटेस्टाइन में नॉर्मल फ्लोरा बनाएगी। देखो यहाँ पे मामला गड़बड़ है। न्यूबॉर्न की बोवल स्टराइल है, ये बात तो सही है, तो क्या ये मेडिकेशन नॉर्मल फ्लोरा को ग्रोथ करेगी? अब उसमें होता क्या है सुनो, होता क्या है, नया नया बच्चा जन्म लिया, सुनो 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 सुनो, नया नया बच्चा जन्म लिया, बच्चे की इंटेस्टाइन होती है एकदम स्टेराइल, उसमें नॉर्मल फ्लोरा नहीं होता, और नॉर्मल फ्लोरा ब्लीडिंग से बचाता है। हमारी बॉडी में सेल से भी ज्यादा नॉर्मल फ्लोरा होता है, टेन की पावर थर्टीन, टेन की पावर थर्टीन, सेल से भी ज्यादा नॉर्मल फ्लोरा होता है। अब सुनना, न्यूबॉर्न की बॉडी के इंटेस्टाइन में नॉर्मल फ्लोरा नहीं होता, इसका मतलब स्टेराइल है, इसका मतलब विटामिन नॉर्मल फ्लोरा नहीं है तो विटामिन के नहीं बनेगा, टू सेवन नाइन टेन की कमी रहेगी। विटामिन के कौन सा क्लोटिंग फैक्टर बनाता है? टू सेवन नाइन टेन, कौन सा? सत्ताईस नौ सौ दस। जब इंटेस्टाइन ही स्टेराइल है, नॉर्मल फ्लोरा नहीं है, तो ब्लीडिंग होगी। इसका मतलब क्या विटामिन के नॉर्मल फ्लोरा को बनाता है? कोई नहीं बना सकता इस दुनिया में नॉर्मल फ्लोरा को, इस दुनिया में नॉर्मल फ्लोरा कोई नहीं बनाता। नॉर्मल फ्लोरा दही खाने से, लैक्टिक एसिड बेसिलस खाने से, इंटेस्टाइन हेल्दी रहने से अपने आप बनता है। मतलब क्या हुआ, नॉर्मल फ्लोरा को ये विटामिन नहीं बनाता है, तो क्या करता है, जब तक अपने आप नहीं बन जाता तब तक ये रोक सके सकता है, तब तक ये बोलता है कि भाई सुन, नॉर्मल फ्लोरा बनने में टाइम लगेगा, जब तुम दूध पिएगा, इंटेस्टाइन में मूवमेंट होगा तो अपने आप बनेगा। जब तक नहीं बनता है ना तब तक मैं ब्लीडिंग से रोक सकता हूं, मैं तेरी हेल्प कर सकता हूं टेम्परेरी। तो न्यूबॉर्न में विटामिन ए की कमी है क्योंकि नॉर्मल फ्लोरा नहीं है, तो ये ब्लीडिंग से बचाता है, ये बनाता नहीं है। तुम फंस गए, तुम ये पढ़ लिया, ये सही है बट ये गलत है, ये सही है और ये गलत है, तो राइट आंसर क्या हो गया? राइट आंसर डी हो गया। तुम फंस गए। नॉर्मल फ्लोरा विटामिन के बनाता नहीं है, नॉर्मल फ्लोरा जब तक नहीं बने तब तक ब्लीडिंग से रोकता। ये याद रखना, मामला मामला उल्टा सीधा। एक बात बताऊं बढ़िया, जब हम लोग एंटीबायोटिक खाते हैं ना तो हमें ब्लीडिंग टेंडेंसी होने का चांसेस रहता है, क्योंकि हमारी बॉडी में एंटीबायोटिक से नॉर्मल फ्लोरा मर जाते हैं। तो डॉक्टर विटामिन के देते हैं, लंबे समय एंटीबायोटिक चलती है तो विटामिन के कम हो जाता है हमारी बॉडी में। राइट बात। चलो, neonate delivered primary caesarean section 36 week, delivery room का temperature 70 Fahrenheit to prevent heat loss from convection.
सेवेंटी फ़ारेनहाइट का मतलब टेम्परेचर देख लो आप, डिलीवरी रूम का टेम्परेचर कितना है। तो कन्वेक्शन से हीट लॉस बचाने के लिए क्या करना चाहिए? ड्राई करना चाहिए। ये तो इवापोरेशन हो गया। Keep the neonate away from conditioning vent, place the neonate away from outside window, pre warm the bed. Pre warm वाला अलग हो गया। <coughs> बताओ देखे, <coughs> बोलो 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 बोलो, जल्दी बोलो, फटाफट बोलो, बताओ। कल ही तो पढ़ाया मैंने, रेडिएशन, इवापोरेशन, कन्वेक्शन, कंडक्शन, चार प्रकार से हीट लॉस होता है। Radiation, radiative wave, conduction direct contact तीन परसेंट, कन्वेक्शन सर्कुलेटरी एयर, ये पढ़ा circulatory air, air conditioning vent से दूर करो, और इवापोरेशन ड्राई करो, ड्राई ब्लैंकेट, वार्म ब्लैंकेट। तो कौन सा राइट आंसर होगा? B, away from the draft, circulatory air, circulatory air को गर्म रखना है। वेरी गुड, ये हो गया बी आंसर राइट। पढ़ा था ना हमने परसों। देखो मैं पूरा एक बार कोई टॉपिक पूरा पढ़ा दूंगा, उसके बाद में जितने भी क्वेश्चन आएंगे मैं पूरा नहीं समझाऊंगा। हमारी क्लास का बेनिफिट तभी होगा आपको जब आप क्लास स्टार्ट से लोगे। ये 25 दिसंबर से आप स्टार्ट करोगे क्लास तो आपको बेनिफिट होगा। बीच बीच में कभी कभी लोगे बेनिफिट मत लेना। अगर आप बीच बीच में क्लास लेना चाहते हो तो मत लेना, बेनिफिट नहीं होगा। क्योंकि एग्जाम्पल मैंने फोटोथेरेपी, फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस पढ़ा दिया, मैं बार बार नहीं बताऊंगा। अब जो भी क्वेश्चन आएगा मैं बोलूंगा मैं पढ़ा चुका हूं, जो भी क्वेश्चन आएगा मैं बोलूंगा देखो ये यहां पर बता रखा है, समझे? तो वापस नहीं बताया जाएगा, मतलब नहीं बताया जाएगा, बस ये ध्यान रखना है। तो बीच में लोगे तो नुकसान आपका है, तो रेगुलर लेना तो बेनिफिट है। अब ये क्वेश्चन बताना, आधा पढ़ना आधा सुनना, आधा पढ़ना, पूछा क्या है ध्यान नहीं देना, ये हमारी कमजोरी है। पूछा क्या है ध्यान नहीं देना, इसकी वजह से गलत होता है और ये गलत होगा, ये आपका गलत होगा, मैं बता रहा हूं। पढ़ लो चाहे क्वेश्चंस, क्योंकि तुम पूछा क्या है ध्यान नहीं देते हो। आज और कल दो दिन ऋत्विका जल्दी रहेगी क्लास, है ना, उसके बाद वापस आठ बजे हो जाएगी।
बताना आंसर बताओ। सही से नहीं पढ़ना, पूछा क्या है ध्यान नहीं देना, क्वेश्चन गलत होता है। मैं कह रहा हूं तुम ये गलत करोगे, मैं कह रहा हूं तुम ये गलत करोगे, मैं तो खुला बोल रहा हूं ये क्वेश्चन तुम गलत करोगे क्योंकि तुम सुनते नहीं हो। पहले ही बता रहा हूं तुम गलत करोगे, चाहे मान लो मेरी बात चाहे मत मानो। बेवकूफों, ड्रग कैलकुलेशन का सबसे बेसिक सवाल है, मोस्ट बेसिक क्वेश्चन है ये, मोस्ट बेसिक क्वेश्चन है। सुनो, पेशेंट का वजन कितना है? 1.35 केजी। डोज क्या है? 100 एमजी पर केजी। कितना है? 100 एमजी पर केजी। पर केजी का 100, एक केजी का 100 है। 1.3 का मतलब 135 एमजी की एक डोज। एक डोज कितनी? अब कितनी जा रही है? बीडी जा रही है। इसमें पूछा है neonate weight how many ML per day. Per day का मतलब 135 इंटू टू, बीडी का मतलब दो बार 270 एमजी, 270। अगर यहां पर क्वेश्चन होता पर डोज तो आंसर आता 135। सारा खेल यहीं पे है, सारा खेल यहीं पे है। तुमने यहां ध्यान नहीं दिया, किसी ने भी, किसी ने भी यहां ध्यान नहीं दिया। यहां पर डोज होता तो 135 होता, और यहां पे ओडी होता तो भी 135 होता। यहां बीडी है और तुम्हारी भैंस पानी में चली गई, इसीलिए राइट आंसर इज 270। या ओडी होता तो राइट आंसर ये आता, या बीडी पूछ के पर डोज पूछते तो भी 135 आता। इसीलिए बोलते हैं पूछा क्या है, इसीलिए बोलते हैं कि पूछा क्या है, तुम गलत करोगे, तुम्हारी आदत है।
A neonate delivered 30 week gestation, weight 2000 gram, admitted to the neonatal intensive care unit. NICU में एडमिट है 30 वीक पे, 2000 ग्राम का बच्चा, 2 किलो का बच्चा, इनसेंसिबल वाटर लॉस। इनसेंसिबल किसको बोलते हैं? पहले चीजों को रटो मत। इनसेंसिबल वाटर लॉस किसको बोलते हैं ये भी नहीं पता। व्हाट इज इनसेंसिबल? दिमाग खराब कर रहे हो तुम अपना। इनसेंसिबल वाटर लॉस किसको बोलते हैं? इनसेंसिबल का मतलब जो हमें पता नहीं है। जैसे लंग्स से कितना वाटर लॉस होता है हमें आइडिया नहीं होता, और, और किससे? और स्किन से। स्किन और लंग्स से वाटर लॉस, तो क्या करें हम? पेशेंट को ऐसे कंडीशन में डालें जिससे पसीना कम हो। तो क्या करें? तो क्या करें? तो भाई हम लोग रेडिएंट वार्मर यूज करेंगे तो भी ऐसा होगा, बात करवाएंगे तो भी कोई इनसेंसिबल वाटर लॉस का तुक बैठ नहीं रहा है, फोटोथेरेपी से तो कोई लेना देना ही नहीं है। तो हम क्या करेंगे? ह्यूमिडिटी 60% रखेंगे कम से कम। कितनी रखनी चाहिए ह्यूमिडिटी? ह्यूमिडिटी ज्यादा रखने से स्किन के ऊपर जोर नहीं आएगा। तो ह्यूमिडिटी को मेंटेन रखना पड़ता है जिससे कि इनसेंसिबल वाटर लॉस नहीं होता। अडल्ट में कितना होता है इनसेंसिबल वाटर लॉस? 800, 400 स्किन से पूरे दिन में, 400 लंग्स से। इनसेंसिबल का मतलब जिसके हमें आइडिया नहीं है, जिसका हमें अवेयरनेस नहीं है, हमें पता ही नहीं होता, हम मेजर भी नहीं कर सकते, उसको इनसेंसिबल वाटर लॉस बोलते हैं। क्वेश्चन पढ़ो, ये अडल्ट का है ना, रॉयल पूजा लक्ष्मी प्रजापत, ये अडल्ट का है ना। क्वेश्चन पढ़ना अच्छे से, देखो क्वेश्चन पढ़ना, नहीं तो मैं पढ़ के बताता हूँ। क्वेश्चन पढ़ना वरना मैं पढ़ के बताता हूँ। क्या राइट आंसर है? क्या राइट आंसर है?
बताना, पढ़ लो अच्छे से। नहीं पता चला है ना, नहीं पता चला ना। अब सुनो, एक डिलीवरी हुई 37 वीक पे, एनआईसीयू में पेशेंट एडमिट है जिसको आरडीएस है, डॉक्टर ने आईवी फ्लूइड लिखा है। अच्छे से आईवी फ्लूइड लगाने से पहले नर्स को क्या करना चाहिए? वेट चेक करना नर्स का काम है, डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब कर दिया है, तो आप क्या वेट चेक करके करोगे? सुनना, बात सही है, गलत नहीं है, but priority determine if the neonate has adequate urine output. Doctor ने अच्छे से एग्जामिन करने के बाद किया, आपकी क्या प्रायोरिटी बैठती है? ग्लूकोज लेवल, क्या डॉक्टर ने बोला है क्या ग्लूकोज? आपका फर्स्ट रोल क्या है? फर्स्ट रोल क्या है? आईवी फ्लूइड देते समय एक दूसरे नर्स से क्रॉस चेक करवाना है, क्या डॉक्टर ने जैसे लिखा है हमने वैसे के वैसे बनाया है कि नहीं बनाया, क्योंकि बच्चों का मामला जरा संभाल के, बच्चों का मामला है जरा संभाल के, मिलते नहीं है ये बाजार में भाव के, ये जिंदगी में सबसे अनमोल रतन है, रखना है इन्हें जरा देखभाल के। मतलब क्या हुआ, अच्छे से कि जो डॉक्टर ने लिखा है, ये पीडियाट्रिक में सबसे कॉमन एरर है, फ्लूइड लिखा कितना है, पोटेशियम कितना ऐड करना है, स्टॉक सॉल्यूशन क्या है, हम गलती कर देते हैं। उसने बोला था डी फाइव और एन एस बनाओ, डी टेन और एन एस बनाओ, थ्री परसेंट में ये इतना डालना, ये इतना डालना, और हम लोग चूक जाते हैं। तो प्रायोरिटी सब सही है, ये भी सही, ये भी सही, ये भी सही, लेकिन सबसे ज्यादा सही ये है प्रायोरिटी। कौन सी रिटी? प्रायोरिटी। वाह भाई प्रायोरिटी, गई भैंस पानी में। अभी रुको, अभी रुको आगे, अभी मैं और घुमा घुमा के लपेट लपेट के क्वेश्चन दूंगा आपको, ऐसा लपेटूंगा तुम कैसे भी एग्जाम दे के जाओगे तुम्हें पता चलेगा कि हाँ हमारा तो हो गया काम, एकदम ज्यादा घबराने की जरूरत ही नहीं है। चलो भाई ये बताओ, ये क्वेश्चन बताओ, पढ़ा दिया है, बताओ देखे। After the nurse explained to the mother of a male neonate scheduled to receive a vitamin K injection after birth about the rationale, भाई क्यों देते हो? बच्चे की मम्मी बोलती है सुनो नर्सिंग ऑफिसर जी कि हाँ जी कि मेरे बच्चे को इंजेक्शन क्यों लगाते हो, तो कौन सी बात सही है जो सक्सेसफुल टीचिंग है? क्या पहला ऑप्शन क्या है? माई बेबी डजेंट है, मेरे बेबी के पास नहीं है क्या normal bacteria in his intestine to produce the vitamin. ये बात तो ठीक है कि ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जिसको नॉर्मल फ्लोरा बोलते हैं, इंटेस्टाइन में नहीं है, जिससे कि विटामिन My baby is at high risk for a problem involving his blood ability to clot. अच्छा, the red blood cell my baby formed during pregnancy are destroying the vitamin K. RBC vitamin K को मार देती है क्या? My baby's liver is not able to produce enough to of the vitamin as soon as after birth. अब बताओ, फंस गया, ए और डी में फंस गए, ए और डी में फंस गए तुम, फिर फंस गए और फिर गए, फिर गए। ये सोच के दिल मेरा जोरों से धड़कने लगा, किसी और की छत पे क्यों मेरा चाँद चमकने लगा। पढ़ ले भाई, किसी और की छत पे नहीं चमकेगा, तेरी छत पे ही चमकेगा। बता दे आंसर। कुछ लोग बी बोल रहे हैं कि ब्लड में क्लॉट हो गया। कैसे हो गया भाई क्लॉट? बी तो मैं बात ही नहीं कर रहा हूं, या तो ए की बात कर रहा हूं या डी की बात कर रहा हूं। तो बताओ, तो बेबी में नॉर्मल बैक्टीरिया नहीं है, ठीक है, does not have the normal bacteria, ये बात याद रखना है। अब डी क्यों नहीं सही है? My baby's liver not able to produce, not able to produce, liver वैसे ही इमेच्योर होता है, तो राइट आंसर ए हो गया। इसके अकॉर्डिंग अब देखो, आपने पहले क्या पढ़ा था कि सर ऐसा तो नहीं है कि लीवर वो इंटेस्टाइन नहीं बनाता, लेकिन ऑप्शन अकॉर्डिंग टू प्रायोरिटी यही सही है, क्योंकि बाकी वाले सेट ही नहीं हो रहे, बाकी वाले बिल्कुल गलत है, इसलिए ये सही हो गया। The nurse teaching the mother of a newborn to develop her baby sensory system to further improve the infant most developed sense. जन्म के समय सबसे ज्यादा कौन सा सेंस डेवलप होता है ये पूछा है। क्या करना चाहिए? जोर से बोलना चाहिए, 12 इंच साइड से मैटरनल फेस से बच्चे को अच्छे से बच्चा देख सकता है क्या? Stroke the newborn cheek with her nipple to direct the baby mouth to nipple, give infant formula with a sweet and test taste to stimulate feeding. कौन सा सेंस ऐसा है, टेस्ट वाला, टच वाला, देखने वाला, आवाज वाला, कौन सा? इशरत खान सर गलत हो रहे हैं, बहुत ज्यादा गलत होंगे, थोड़े बहुत, थोड़े बहुत तो होंगे ना, थोड़े गलत नहीं होंगे तो कैसे चलेगा भाई। जन्म के समय सबसे ज्यादा टेस्ट डेवलप होता है, सबसे ज्यादा सेंस डेवलप होता है टेस्ट, कौन सा? टच वाला। कौन सा? ना तो वो आवाज को ज्यादा पहचानता है, अंडर डेवलप रहता है, इमेच्योर डेवलप रहता है, ना देखने वाला वो 3 से 4 महीने लगते हैं, ना उसको टेस्ट का ज्यादा कुछ आइडिया रहता है, उसको टच करोगे तो इधर कर लेगा। सबसे ज्यादा कौन सा रहता है? टच टेस्ट।
कौन सा टेस्ट? टच टेस्ट। आया समझ में? कोई डाउट? No doubt. बाकी वाले इमेच्योर रहते हैं सब। थोड़ा ब्राइटनेस ज्यादा है ना। देखो देखो तुम हंस लो, हंस लो, हंस लो भाई, फिर क्यों देना आंसर? दे दो आंसर, देने में क्या बुराई है? क्वेश्चन पढ़ लूं। While making a home visit, home visit के दौरान पहली बार जो फीमेल जो प्रेग्नेंट हुई थी उसने बच्चे को जन्म दिया। पहली बार जिसने वायबिलिटी पीरियड को क्रॉस किया उसने बच्चे को जन्म दिया, तीन दिन का बच्चा है। The nurse observe the mother changing the baby disposable diaper. उसकी जो बच्चे की माँ है वो ब-, बच्चे के डायपर चेंज कर रही है, जो कि डायपर वैसे भी डिस्पोजेबल होता है। Before putting the clean diaper on the neonate, नए डायपर लगाने से पहले the mother begin to apply baby powder. Mother baby के ऊपर पाउडर लगाती है इंग्वाइनल रीजन में, to the neonates buttocks. Which of the following statement about the baby powder should the nurse relate to the mother? Powder से रिलेटेड कौन सी बात, किससे रिलेटेड पूछा क्या है, पूछा क्या है? पाउडर से रिलेटेड कौन सी बात नर्स मदर को समझाएगी? पहला, ये डायपर रेस से बचाता है। पाउडर से कोई डायपर रेसेज नहीं बचता। डायपर रेसेज बच किससे बचता है? Clean, timely, dry diaper change. Question आ सकता है, डायपर रेस से कैसे बचाया जा सकता है? Clean, dry and timely diaper change. ये तो गलत। It keep the diaper from adhering to skin. क्या पाउडर चिपकने से बचाता है? या भाई ये तो बहुत बड़ी बात बोल दी, क्योंकि इसके अंदर ऑटोमेटिक मॉइस्चर होता है जो चिपकने नहीं देता। डायपर के अंदर ऑटोमेटिक मॉइस्चर होता है जो चिपकने नहीं देता। It can result in allergy. क्या ये एलर्जी करता है? ये भी गलत।
जो डायपर होता है उसके अंदर आप साइड में जो पाउडर लगाते हो, बी फॉर नेपी से जो भी, वो पाउडर बच्चा एस्पिरेट कर सकता है और बच्चे को निमोनिया हो सकता है, तीन दिन का बच्चा है। तो उसको ये बताना है कि पाउडर लगाए तो थोड़ा ध्यान रखना, बच्चे के नाक में जा सकता है और अंदर चला गया तो बच्चे को निमोनिया हो जाएगा, जिसको एस्पिरेशन निमोनिया बोलते हैं। तो कौन सा राइट आंसर है? राइट आंसर इज ए, सबका गलत। मैंने क्या बोला था? चैलेंज है, सबका गलत होगा। मैंने बोला मीन्स बोला, बस। एक कैंडिडेट ने सही जवाब दिया था। फिफ्टी परसेंट गलत कर सकते हैं। कितना परसेंट लोग गलत करेंगे? फिफ्टी परसेंट। चलो, which newborn assessment identify immediately after birth is probably necessary to prolong follow? कौन सी साइन सिम्टम ऐसा है जिसे लगता है कि पेशेंट को बीमारी है? अपगार स्कोर जन्म के जस्ट बाद पांच आ रहा है तो आएगा, आएगा। वजन पैंतीस सौ ग्राम है, होगा, कोई दिक्कत। ब्लड ग्लूकोज चालीस से ज्यादा है, होगा। अम्बिलिकल वेट में दो आर्टरी होनी चाहिए, एक वेन होनी चाहिए, मतलब तीन वेसल्स होनी चाहिए। अगर दो है तो डॉक्टर को इन्फॉर्म करना। इसका मतलब कोई न कोई आगे जांचें करवानी पड़ेगी, हमें पता करना पड़ेगा। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब क्या हुआ? डी इज एबनॉर्मल, और एबनॉर्मल में ही हमेशा आगे necessary to prolonged follow up care. आया समझ में? आया? आया ना? वेरी गुड। तो राइट आंसर इज डी। देखो नेक्स्ट देखो, ये गलत नहीं होगा, ये आप सही कर लोगे। अरे निमोनिया से प्रिवेंट नहीं करेगा, निमोनिया होगा। रेवती, इसमें पूछा था कि डायपर लगा रही है तो कौन सा ज्ञान देना है कि भाई तेरा जो पाउडर है ना उसको ध्यान से लगाना, ये निमोनिया भी हो सकता है, एस्पिरेट कर जाता है, ये था। प्रीटर्म की किडनी कैसी होती है? प्रीटर्म की किडनी इमेच्योर होती है। क्या सेम जैसी होती है? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। यूरिन कंसंट्रेटेड आता है? बिल्कुल नहीं, यूरिन डाइल्यूटेड आता है। स्पेसिफिक ग्रेविटी ज्यादा आती है क्या? नहीं, कंसंट्रेटेड होता तो ज्यादा आती, उसमें तो डाइल्यूटेड आता है तो कम आएगी। Acid base electrolyte balance are adequately maintain, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। लार्ज अमाउंट ऑफ यूरिन, इसलिए वेट लॉस होता है सात से दस परसेंट इन फर्स्ट वीक।
Right answer is D. कैसे किया यार तुम लोगों ने? डी कैसे किया? इमेच्योर बेबी की किडनी कैसी होती है? इमेच्योर किडनी होती है, इमेच्योर किडनी होगी, डाइल्यूटेड यूरिन, डाइल्यूटेड यूरिन का मतलब स्पेसिफिक ग्रेविटी कम हो गई, यूरिन पानी जैसा हो गया। तो तुम लोगों ने डी कैसे किया? इसीलिए तो वेट लॉस होता है। अच्छा, पाउडर से निमोनिया कैसे होगा? हाँ, पूनम शर्मा पूछे पाउडर से आप कभी स्प्रे है ना पास में लेके रखना, छोटे बच्चे के अंदर चला जाता है और छोटा बच्चा है एस्पिरेट कर सकता है कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म, अंदर जाके इरिटेट कर सकता है, इरिटेट करके निमोनिया हो जाएगा। कोई भी फॉरेन बॉडी बाहर की लंग्स में जाती है वो निमोनिया करती है। न्यूबॉर्न का लंग्स वैसे ही मैच्योर होता है। बड़ा बेबी, डायबिटिक मदर का बेबी बड़ा ही होता है, मैक्रोसिफेली मैक्रोसोमिया, हेड भी बड़ा, उसकी डिलीवरी हुई वेजाइनल, तो बताओ कौन सी बोन फ्रैक्चर होगी? एकमात्र लॉन्ग बोन होती है जो कि हॉरिजॉन्टल पाई जाती है, ओनली लॉन्ग बोन जो कि हॉरिजॉन्टल होती है ऐसे, बाकी सब खड़ी होती है, उसका नाम होता है क्लेविकल। एकमात्र लॉन्ग बोन जिसका मेम्ब्रेनियस डेवलपमेंट होता है उसको बोलते हैं क्लेविकल। इसको ब्यूटी बोन भी बोलते हैं, लड़कियों में प्रोमिनेंसी के आधार पर चेक करते हैं। वृष्ट का एक्सरे करते हैं रिकेट्स में, ये भी याद रखना कि रिकेट्स में किसका एक्सरे करते हैं, वृक्ष का। रिब कैज किसमें बदलती है, रिकेट्स में। रिकेटिक रोजरी और हैरिसन ग्रू नाम की दो प्रॉब्लम होती है। रिब केज में चेंजेस किसमें आता है, एक तो आता है बैरल शेप चेस्ट अस्थमा में, सॉरी एम्फाइसीमा में barrel shape chest, Harrison groove और रिकेटिक रोजरी रिकेट्स में देखने को मिलता है। दो क्वेश्चन आ सकता है, रिकेटिक रोजरी किसमें देखने को मिलता है, रिकेट्स में। हैरिसन ग्रूव किसमें देखने को मिलता है, रिकेट्स में। ठीक है, तो ये दो एक्स्ट्रा बातें। स्कल है ही नहीं, क्लेविकल फ्रैक्चर हो जाती है। Most common fracture clavicle is the diabetic because of the vaginal delivery. ठीक है, right answer is A. Which finding would the nurse most expect to find in neonate born with 28 week gestation diagnosed with intraventricular hemorrhage? ये हेड है, हेड में ये वेंट्रिकल है, ये ऐसे aqueductal, lateral ventricle, third ventricle, fourth ventricle, इसके अंदर हेमरेज होगा तो क्या दिखने को मिल सकता है? ये आपने पढ़ लिया, बल्जिंग फॉन्टानेल होगा, ये क्वेश्चन पढ़ लिया ना कल, ये वापस आ गया, रिपीट आ गया, ये रिपीट हो चुका है ना, ये पढ़ लिया हमने। ये क्वेश्चन एक क्या हो चुका है भाई, रिपीट हो चुका है, ये हम पढ़ चुके हैं, तो वेरी गुड, पढ़ चुके हैं ना? हाँ सर पढ़ चुके हैं। टोटल ब्लड वॉल्यूम न्यूबॉर्न में टोटल ब्लड वॉल्यूम कितना होता है? वैसे मैंने अभी बताया था।
बताना। टोटल बॉडी वेट का आठ परसेंट होता है और अडल्ट में भी छह से आठ परसेंट होता है। दोनों में याद रखना, आठ परसेंट या छह से आठ। इसका मतलब पर केजी, पर केजी का मतलब वन थाउजेंड में कितना? एटी, तो सौ में कितना हुआ? आठ, तो राइट आंसर कौन सा हुआ? एटी एम एल पर केजी ब्लड होता है। कितना होता है जी? एटी एम एल पर केजी ब्लड। ब्लड, लेकिन फ्लूइड अलग है, फ्लूइड अलग है। न्यूबॉर्न का हीमोग्लोबिन कितना होता है? सोलह से अठारह नॉर्मल। न्यूबॉर्न का हीमोग्लोबिन सोलह से अठारह होता है, ये बात याद रखना। न्यूबॉर्न का हीमोग्लोबिन ज्यादा होता है, प्लेटलेट बाकी सब चीजें नॉर्मल है। हाँ, न्यूबॉर्न का ब्लड होता है ना, उसमें जो हीमोग्लोबिन होता है ना, जब तक बच्चा फीटस लाइफ में होता है तो उसमें टू अल्फा और टू बीटा सेल होनी चाहिए, उसकी जगह टू अल्फा और टू गामा सेल होती है हीमोग्लोबिन में। ये बहुत ही बड़ा चेंजेज है। जब तक न्यूबॉर्न बेबी फीटस लाइफ में होता है, अल्फा और बीटा चेन नहीं होती, अल्फा और गामा चेन होती है। लेकिन धीरे धीरे 24 वीक ऑफ गेस्टेशन से गामा चेन चेंज होनी शुरू होती है, होनी चेंज शुरू होती है। जब हम बच्चे की ये चार से पांच महीने के बाद क्रॉस कर जाती है तो वो टू अल्फा और टू बीटा हो जाती है, जो कि अडल्ट हीमोग्लोबिन बोलते हैं। एक होता है हीमोग्लोबिन फीटस, एक होता है हीमोग्लोबिन अडल्ट। हीमोग्लोबिन फीटस में टू तो होती है अल्फा, टू होती है गामा चेन। हीमोग्लोबिन अडल्ट में या haemoglobin after birth two alpha two beta. ये क्वेश्चन कई बार आता है। न्यूबॉर्न बेबी का जो आरबीसी होता है वो तो बोन मेरो में बनता है जन्म के बाद, एम्ब्रियो लाइफ में यॉक सेक में, फीटस लाइफ में लीवर में। सुनना सुनना, एम्ब्रियो लाइफ में यॉक सेक में, फीटस लाइफ में आठ से चालीस वीक में, लीवर में 95 परसेंट, पांच परसेंट स्प्लीन में। After birth bone marrow, after birth bone marrow. ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। आरबीसी का लाइफ स्पान, आरबीसी का लाइफ स्पान जो टोटल अडल्ट का लाइफ स्पान है उसका 67 परसेंट होता है। अडल्ट का होता है 120 दिन, 120 दिन का 67 होता है 80 डेज।
टर्म न्यूबॉर्न की आरबीसी 80 से 90 डे तक होती है, प्रीमैच्योर की 70 डे ही होती है। आरबीसी का लाइफ स्पान न्यूबॉर्न बेबी में 80 टू 90, प्रीमैच्योर में 70 डेज। इसका मतलब अडल्ट में कितना होता है? 120, 120 का 80 कितना हुआ? 67%। क्लियर? ठीक है, अब याद हो गया। बाकी हम पढ़ेंगे कल की क्लास में, ठीक है। कल शाम को 6 बजे क्लास लगेगी, कल कल 6, फिर शाम को वापस 8 बजे शुरू हो जाएगी। हाँ।